क्या भारतीय जनता पार्टी का दाव उल्टा पड़ गया है? क्या तानाशाही वाली सरकार विपक्ष को दबाने का काम तो कर रही थी, लेकिन विपक्ष को दबाना क्या भाजपा को भारी पड़ गया है? क्या भाजपा के दाव उल्टे पड़ गए? आज इस वीडियो में चर्चा करेंगे और तमाम सवालों से पर्दा उठाएंगे। नमस्कार, मैं हूं मेघा और आप देख रहे हैं meena ki awaaz। दरअसल बात यूं है, जयप्रकाश नारायण की जयंती पर akhilesh yadav के घर में आपने बैरिकेडिंग देखी होगी, नहीं देखी तो तस्वीरें देखी। तस्वीर में आप देख सकते हैं कि अखिलेश के घर की किलाबंदी कर दी गई, अलग-अलग तरीके से पुलिस कर्मियों को तैनात किया गया है, बैरिकेडिंग की गई है। यह सुनिश्चित किया गया है कि akhilesh yadav अपने कार्यकर्ताओं से ना मिले, akhilesh yadav जयप्रकाश नारायण जी को उनके जयंती पर श्रद्धांजलि ना दे पाए, माल्यार्पण ना कर पाए। और भारतीय जनता पार्टी का इस कृत्य के पीछे ये मंशा थी कि उन्हें यानी विपक्ष को ये याद दिलाया जा सके कि सत्ता में बीजेपी है और बीजेपी चाहेगी तो akhilesh yadav अपने आराध्य के पास जा पाएंगे। akhilesh yadav तब अपने प-, परम पूज्य, अ, जयप्रकाश नारायण जी को माल्यार्पण कर पाएंगे अगर योगी सरकार चाहेगी तो। लेकिन yogi adityanath के इस भ्रम को तार तार कर दिया है। akhilesh yadav ने ऐसा जबरदस्त जो है प्लानिंग की है, एक ऐसी रणनीति बनाई है और ऐसी बातें कही है कि सरकार जो है वो पूरी तरीके से हिल चुकी है। आपको बता दें, akhilesh yadav इस बैरिकेडिंग को फांदते हुए अपने कार्यकर्ताओं से मिलते हैं। जन सैलाब उमड़ पड़ता है, समाजवादी पार्टी के झंडे आकाश में लहराते हैं और इस बात को प्रमाणित करते हैं और साफ तौर पर संदेश दे देते हैं कि क्रांति का प्रतीक है समाजवादी पार्टी। क्रांति जो है उसके आगे भारतीय जनता पार्टी को भी नतमस्तक होना पड़ेगा। जो लेसन, जो सबक योगी सरकार akhilesh yadav को सिखाना चाहती थी, आज akhilesh yadav ने वही सबक उल्टा yogi adityanath को सिखा दिया। लेकिन भाजपा का यह दाव कैसे भारी पड़ने वाला है खुद भाजपा पे, ये आज आपको बताएंगे। दरअसल बात ऐसी है, जो सेंट्रल लीडरशिप है यानी भारतीय जनता पार्टी की केंद्र में सरकार अपने बलबूते पर नहीं है, बल्कि बैसाखियों के सहारे। एक बैसाखी नीतीश कुमार तो दूसरी बैसाखी है चंद्रबाबू नायडू। नीतीश कुमार को तो akhilesh yadav ने खुला ऑफर दे दिया, याद दिला दिया कि जिस जयप्रकाश नारायण की जयंती पर माल्यार्पण करने से भारतीय जनता पार्टी रोक रही है, उस जयप्रकाश नारायण की वजह से नीतीश कुमार का अस्तित्व है। यानी नीतीश कुमार के अस्तित्व पर ही जयप्रकाश नारायण के संदर्भ से जोड़कर akhilesh yadav ने उन्हें अपनी नैतिक जिम्मेदारी याद दिला दी और कह दिया कि अब समय आ गया है NDA से गठबंधन तोड़ो और आ जाओ, शामिल हो जाओ इंडिया ब्लॉक के साथ। नीतीश कुमार इस ऑफर पर क्या जवाब देते हैं या आगे आपको बताएंगे। साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि भारतीय जनता पार्टी के लिए कैसे अब अपने ही दाव पेच भारी पड़ रहे हैं।
एक तरफ नीतीश कुमार है तो दूसरी तरफ चंद्रबाबू नायडू। चंद्रबाबू नायडू ने हाल में जातिगत जनगणना को लेकर बिखरते हुए स्वर भाजपा में दिख रहे हैं, तो उस पर जातिगत जनगणना का विरोध करने की बजाय या स्टैंड स्टिल रहने की बजाय, तथास्थित रहने की बजाय भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जाकर जातिगत जनगणना का समर्थन कर दिया। जो राहुल गांधी, जो अखिलेश यादव, जो विपक्ष के समान सब, सब, तमाम नेता जातिगत जनगणना का समर्थन करते हैं, उस तर्ज पर समर्थन करते हुए चंद्रबाबू नायडू नजर आए। यानी अपने ही सरकार की नीतियों के खिलाफ इस तरीके की बातें अगर कही जा रही है, यानी जातिगत जनगणना एक ऐसा मुद्दा है जिस विषय पर अभी तक भारतीय जनता पार्टी का आधिकारिक तौर पर कोई भी क्लैरिफिकेशन नहीं आया। और अगर इस मुद्दे का फायदा यहाँ पर चंद्रबाबू नायडू उठाकर कह रहे हैं कि बीजेपी जो है जिस पर स्टैंड स्टिल है, कुछ बात नहीं कह रही, उस पर चंद्रबाबू नायडू कह रहे हैं सही है, कराओ कास्ट सेंसस, जातिगत जनगणना जरूरी। तो आप समझ सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के हाथ से जो है ये दोनों बैसाखी ऐसे निकल रही है और भाजपा इसको ऐसे करने में नाकाम हो रही है। दूसरी बात आपको बता दूं कि भारतीय जनता पार्टी का दाव इसीलिए भी फेल हो गया क्योंकि हरियाणा में भले ही बीजेपी जीत गई, लेकिन अब खबर निकल कर आ रही है कि नायब सिंह सैनी में के मुख्यमंत्री पद को लेकर काफी विधायक नाराज भी है। बहुत से जो इनके ग्रुप के लोग हैं, क्योंकि आपको पता है गुटबाजी तो चलती है हर पार्टी में, चाहे कांग्रेस हो चाहे भारतीय जनता पार्टी हो। अब ये बात अलग है कुछ पार्टीज में, जैसे भारतीय जनता पार्टी में तो साफ तौर पर ये गुटबाजी नजर आती है और पार्टी के कार्यकर्ता निर्दलीय चुनाव भी लड़ते हैं। अभी आपको याद होगा एक महिला जो सबसे अमीर महिलाओं में शुमार है, वो निर्दलीय चुनाव लड़ती है तो जीत भी जाती है। तो भाजपा को तो ऐसे नुकसान हुआ, हालांकि भाजपा सत्ता में आ गई है, लेकिन भाजपा हार के जीत के भी जो है हार गई है। इसीलिए जीत के हार गई है क्योंकि दोनों बैसाखियों डमाडोल है। साथ ही नायब सिंह सैनी के खिलाफ विधायक है, नायब सिंह सैनी को लेकर स्थिति जो है वो विधायकों में ठीक नहीं चल रही है। दूसरी तरफ आपको बता दूं, दिल्ली के मुख्यमंत्री आतिशी को घर से बाहर निकाल दिया गया है। उनके घर में जो सामान था ना, उन सामान को वापस फेंक दिया गया है सड़कों पर। यानी akhilesh yadav को एक तरफ घर में बंद किया गया है, दूसरी तरफ आतिशी मार्लिना दिल्ली की मौजूदा मुख्यमंत्री को उनके घर से बेघर करके उनका सामान फेंक दिया गया है। ये प्रमाणित करता है कि केंद्र जिस चीज पर घमंड कर रहा है ना कि हमारे पास सत्ता है तो पूर्व मुख्यमंत्री को घर में बंद कर देंगे और मौजूदा मुख्यमंत्री का सामान फेंकवा देंगे। उस घमंड पर, उस अहम पर जो है अब पूर्ण विराम लगने का समय आ गया है, क्योंकि दोनों ही बैसाखियों का जो है स्थिति डमाडोल नजर आ रही है। दोस्तों, akhilesh yadav आज जो जैसे जिस अंदाज में नजर आए, चाहे वो सरकार को घेरते हुए नजर आए, चाहे वो अपने पूज्य जेपी नारायण को याद करते हुए नजर आए। ये एक बार फिर से दिखाता है कि कैसे सोशल मीडिया पर akhilesh yadav सुबह से लगातार ट्रेंड कर रहे हैं। ये ट्रेंड पीएम मोदी के लिए नहीं होता, ये राहुल गांधी, akhilesh yadav इन लोगों के लिए होता है। तो ये बताता है कि जनता का प्यार किसके साथ है, और जनता का प्यार है तो विश्वास है, और विश्वास है तो सरकार है। तो अब देखना होगा कि अन्य राज्यों में क्या स्थिति होती है और साथ ही क्या केंद्र अपने बैसाखियों को बचाकर सरकार में रह पाएगी या फिर नहीं, या फिर स्थिति यहाँ पर बिगड़ जाएगा पूरा का पूरा राजनीतिक खेल। क्या लगता है आपको, कमेंट करके बताइए। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए meena ki awaaz और ऐसी ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। धन्यवाद।